प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने बताया कि सहकारी गोदाम होते हुए भी प्रशासन की साठगांठ से निजी गोदामों को सहकारी खरीदी केंद्र बनाया गया है, ताकि खाद्यान्न माफियाओं और व्यापारियों के द्वारा उत्तर प्रदेश में सरसों को लाकर आसानी से बेचा जा सके और जो खरीदी केंद्र बनाए गए हैं वह सब ब्लैक लिस्टेड हैं। डॉक्टर गोविंद सिंह ने आगे बताया कि बाजार और सहकारी खरीदी केंद्र में सरसों की कीमत में 700 रुपये प्रति क्विंटल का अंतर है। अधिकारियों को मिली भगत से सहकारी खरीदी केंद्र में बड़ी हेराफेरी की जा रही है और किसानों को ठगा जा रहा है, जिसको लेकर उन्होंने मुख्यमंत्री के नाम उचित कार्रवाई के लिए पत्र लिखा है।
खाद्यान्न माफियाओं और निजी गोदाम के मालिकों से साठगांठ कर उत्तर प्रदेश से खरीदी गई सरसों, जो बाजार मूल्य से 700 रुपये प्रति क्विंटल अधिक भाव है खरीदी केंद्रों पर, उन पर बेची गई है। मछंड सोसाइटी में 250 बोरे सरसों उत्तर प्रदेश से लाकर व्यापारियों द्वारा बेची जा रही थी। तहसीलदार मेहोना द्वारा पकड़ी गई और कलेक्टर ने माफियाओं से साठगांठ कर उसको माफिया को ही सुपुर्दगी में दे दी। इसके विरुद्ध जांच के लिए मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से अनुरोध किया है कि कलेक्टर भिंड के इस कृत्य की जांच कराएं, हो रही लूट को रोका जाए।